हेलो फ्रेंड्स, आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं 31 बाई 52 फीट का एक Indian House Plan जो कि 1612 square feet में है एंड 177 गज में बना हुआ है। टोटल आपको इस बिल्डिंग का कॉस्टिंग आ जाएगा 20 लैक्स। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में सभी को स्वागत है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस बिल्डिंग में आपको टू बेडरूम्स मिलेगा, one master bedroom and one bedroom and सारा कुछ आप स्क्रीन के सामने देख रहे हैं। अभी हम लोग आप लोगों के साथ डिस्कशन शुरू करते हैं। उससे पहले देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जितना सारा वॉल देखिए कवर किया हुआ है, वॉल का डायमेंशन भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे एंड सारा डिटेल्स आप लोगों को अभी देंगे। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि सीट आउट हम लोग कुछ इस तरीके का यहाँ पे रखा। ओके, सीट आउट थोड़ा डाउन में रहेगा, देन हम लोग स्टीयर देके ग्राउंड लेवल में आएंगे। ओके, आप दूसरा भी कर सकते हैं, टोटल सीट आउट को अप कर देते हैं, यहाँ पे आप स्टीयर प्रोवाइड कर सकते हैं, दो तरीके का आप कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, देख लीजिए हम लोग यहाँ से एंटर करेंगे, मेन एंट्रेंस यहाँ पे होगा। सीट आउट जो है फ्रेंड्स, इसका साइज़ हम लोग देख लेते हैं, एट फीट एट इंची हम लोगों को लेंथ मिल रहा है एंड फोर्टीन फीट टू इंची हम लोगों को मिलेगा विड्थ। ओके, लेंथ हम लोग इसको कह रहे हैं एंड विड्थ हम लोग इसको कह रहे हैं। समझ चुके होंगे आप, एट फीट एट इंची हम लोग को मिल रहा है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे फोर्टीन फीट टू इंची यहाँ पे मिलेगा। ओके सॉरी, यहाँ पे लेंथ होगा ये। ओके फ्रेंड्स, एंड विड्थ होगा ये, ठीक है, थोड़ा मिस्टेक हो गया। फोर्टीन फीट टू इंची हम लोग को मिलेगा यहाँ पे एंड एट फीट एट इंची मिलेगा यहाँ पे। ओके, अभी देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे स्टीयर। देखिए सबसे पहले मैं ये चीज़ बता दूं कि मैं आउटर में स्टीयर इसलिए रखा क्योंकि ये घर को आप रेंट पे दे सकते हैं। रेंट में देने के दे, मतलब देने का एक ही मकसद है कि स्टीयर बाहर रखने का एक ही मकसद है कि इसको अगर फर्स्ट फ्लोर रेंट में देंगे तो स्टीयर बाहर से होगा, तो घर के अंदर कोई मतलब रेंट वाला नहीं जा सकता है। ओके फ्रेंड्स, इसीलिए हम लोग स्टीयर बाहर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम लोग थ्री फीट का एक डोर प्रोवाइड किए हैं जो कि स्टीयर में, स्टीयर रूम्स में जाने के लिए। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख लीजिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से अप करेंगे। ओके, मैं सारा डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। देखिए यहाँ पे जो जगह हम लोग मिल रहा है चार फीट मिल रहा है, ठीक है, एंड ये जो लैंडिंग का पोर्शन मिल रहा है हम लोग को आठ फीट मिल रहा है, ठीक है, एंड ये जो स्टीयर विड्थ मिल रहा है हम लोगों का ये जो है ये मिल रहा है चार फीट यानी कि 48 इंचेस एंड इसका जो हम लोग ट्रेड रखे हैं ये 10 इंची रखते हैं। टोटल ये बिल्डिंग का साइज़ हो गया, मतलब फ्लोर टू फ्लोर हाइट हो गया 10 फीट। ठीक है फ्रेंड्स, एंड यहाँ पे देख लीजिए ये हम लोग को मिल रहा है three feet six inches and landing तो आपको एट फीट बोल ही दिए हैं लैंडिंग का लेंथ। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे अप करेंगे फर्स्ट लैंडिंग, ये सेकेंड अप करेंगे, सेकेंड लैंडिंग में फर्स्ट फ्लोर में पहुँच जाएंगे। ओके, यहाँ पे हम लोग फोर फीट का एक विंडो प्रोवाइड किए हैं प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। ओके फ्रेंड्स, अभी हम लोग देख लेते हैं कि ग्राउंड फ्लोर का मेन घर। देखिए यहाँ पे हम लोग क्या किए हैं, फोर फीट का एक मेन डोर प्रोवाइड किए हैं, फोर फीट का। ठीक है, इसमें देखिए ये जो ड्राइंग एरिया है इसमें विंडो हम लोग एक ही प्रोवाइड किए हैं जो कि है फाइव फीट का। आप यहाँ पे भी एक विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं फ्रेंड्स, ये फ्रंट से आपको अच्छे से वेंटिलेशन देगा। तो यहाँ पे आप एक चार फोर फीट का विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं, ये आप लोगों के ऊपर है। ओके, अभी हम लोग ड्राइंग एरिया का साइज़ देख लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे 21 फीट 2 इंचेस मिलेगा लेंथ में एंड 13 फीट 6 इंची मिलेगा विड्थ में। ओके फ्रेंड्स, देखिए लेंथ हम लोगों को मिल रहा है कुछ इस तरीका का एंड विड्थ हम लोगों को मिलेगा कुछ इस तरीके का। ओके, 21 फीट 2 इंची लेंथ एंड 13 फीट 6 इंची विड्थ। ओके, इसके साथ हम लोग ड्राइंग एरिया तो पूरा कवर कर चुके हैं एंड बहुत बड़ा साइज़ का ड्राइंग एरिया है। इसके साथ हम लोग राइट हैंड साइड में किचन मिल जाता है। किचन का जो साइज़ है फ्रेंड्स 8 फीट हो गया हम लोग का लेंथ एंड 10 फीट हो गया हम लोग का विड्थ। लेंथ हो गया कुछ इस तरीके का, विड्थ हो गया इस तरीके का। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे ओपन किचन रखे हैं। किचन का जो साइज़, डोर साइज़ है वो है 4 फीट। यहाँ पे आप स्लाइडिंग डोर प्रोवाइड कर सकते हैं एंड यहाँ पे जो हम लोग एक विंडो प्रोवाइड किए ये दिया हुआ है 4 फीट का विंडो प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए किचन में। ओके फ्रेंड्स, इसके बाद हम लोग यहाँ पे एक लॉबी मिल जाता है बिग साइज़ का लॉबी कम डाइनिंग एरिया। ठीक है, डाइनिंग वगैरह इस तरीके का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं आप। इसमें जो कि है 5 फीट का एक विंडो आपको देखने को मिलेगा। 5 फीट का विंडो दिए हैं, बहुत बड़ा साइज़ का है। यहाँ पे दो विंडो हम लोग प्रोवाइड नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे कलम पोजीशंस आएगा। मैं बाद में कलम दिखाऊंगा कहाँ पे कहाँ पे होगा, इसीलिए हम लोग डोर एक ही प्रोवाइड किए, लेकिन थोड़ा बड़ा साइज़ का किए हैं। यहाँ पे जो लॉबी कम डाइनिंग एरिया का साइज़ है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं 14 फीट हम लोग को लेंथ मिलेगा एंड 22 फीट 2 इंची मिलेगा हम लोग को विड्थ। देख सकते हैं आप, लेंथ जो है यहाँ पे हम लोग को मिलेगा एंड विड्थ जो है यहाँ पे हम लोगों को मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हम लोग चले आते हैं बेडरूम में।
ठीक है, बेडरूम का जो साइज़ है बढ़िया साइज़ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए बेडरूम जाने के लिए थ्री फीट का हम लोग एक डोर प्रोवाइड करेंगे एंड बेडरूम में एक प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए एक विंडो हम लोग प्रोवाइड किए हैं जिसका साइज़ है फाइव फीट। ओके, बेडरूम का साइज़ है फ्रेंड्स फिफ्टीन फीट लेंथ हम लोग प्रोवाइड किए हैं, fifteen feet length and thirteen feet six इंची हम लोग प्रोवाइड किए हैं विड्थ। ठीक है, लेंथ है कुछ इस तरीके का एंड विड्थ है कुछ इस तरीके का, देख सकते हैं फ्रेंड्स 15 फीट लेंथ है, 13 फीट 6 इंची विड्थ है। अभी और एक हम लोग को बेडरूम मिल जाता है जो कि मास्टर बेडरूम है। मास्टर बेडरूम क्यों बोल रहे हैं, देखिए यहाँ पे अटैच टॉयलेट दिया हुआ है इसके साथ। ओके, टॉयलेट में, सॉरी मास्टर बेडरूम में जाने के लिए थ्री फीट का आपको एक डोर मिलेगा। प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए फाइव फीट का दो विंडो हम लोग प्रोवाइड किए हैं जो कि है फाइव फीट का दो विंडो। अभी मास्टर बेडरूम का साइज हम लोग देख लेते हैं, फिफ्टीन फीट लेंथ मिलेगा एंड फोर्टीन फीट मिलेगा विड्थ। तो हम लोग लेंथ कहते हैं इसको, विड्थ कहते हैं इसको। ठीक है, प्रॉपर जानकारी आपको मैं दे पा रहा हूँ। अभी यहाँ पे देखिए कॉमन जो कि है अटैच्ड टॉयलेट। अटैच्ड टॉयलेट में देखिए जाने के लिए ढाई फीट का डोर मिलेगा, ढाई फीट का डोर मिलेगा। ओके, प्रॉपर वेंटिलेशन यहाँ पे two feet by one feet का दिया हुआ है। इसका जो साइज होगा फ्रेंड्स सिक्स फीट आप लोगों को मिलेगा लेंथ, एट फीट मिलेगा विड्थ। ओके, ठीक है, अभी देख लीजिए हम लोग को एक कॉमन टॉयलेट मिल रहा है। कॉमन टॉयलेट का साइज़ कितना होगा उससे पहले मैं बता देता हूँ कि कॉमन टॉयलेट का डोर होगा ढाई फीट का। Okay, and proper ventilation two feet by one feet का आप दे सकते हैं। सेवन फीट फोर इंची हम लोग को मिलेगा लेंथ एंड एट फीट हम लोग को मिलेगा विड्थ। ये हो गया आपको लेंथ एंड विड्थ हो गया एट फीट। मेरे हिसाब से आपको प्रॉपर जानकारी मैं दे पाया हूँ। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका कलम पोजीशंस जानेंगे। उससे पहले, इससे पहले मैं बता दूं कि अगर इसका पीडीएफ आपको चाहिए तो मेरा वेबसाइट में आप जा सकते हैं Civil Pathshala dot com and नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, आप वहां से जाके ये ले सकते हैं इसका पीडीएफ। ओके फ्रेंड्स, अभी हम लोग देखते हैं कि इसका कलम पोजीशंस कैसा होने वाला है। फ्रेंड्स, हम लोग ऐसा ही नया नया प्लान बनाते रहते हैं एंड Civil Engineering टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बनाते रहते हैं। आप अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही नया नया टॉपिक को आपके नॉलेज में आएगा। ओके, एंड ये प्लान अगर पसंद आया तो फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड अगर कुछ दिक्कत रहा तो कमेंट कर सकते हैं, मैं कमेंट का जवाब देने का कोशिश करूँगा। ओके फ्रेंड्स, देखिए कुछ इस तरीके का हम लोग का कॉलम पोजीशंस आएगा। देखिए one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen total. देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फिफ्टीन पीस कलम हम लोग को मिल रहा है, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ फिफ्टीन पीस कलम हम लोग को मिल रहा है। यहाँ पे कलम साइज होगा सिक्सटीन इंची बाई ट्वेल्व इंची का। ओके, सिक्सटीन सॉरी ट्वेल्व नहीं टेन इंची कर दीजिए, सिक्सटीन बाई टेन इंची का कलम साइज होगा। एंड सबसे जो मेन बात, यहाँ पे टोटल बिल्डिंग का जो इनर वॉल है ये सिक्स इंची होगा, ठीक है। इनर वॉल सिक्स इंची एंड आउटर वॉल होगा टेन इंची। ओके, इनर वॉल सिक्स इंची, आउटर वॉल टेन इंची। जितना आउटर वॉल आप देख रहे हैं सारा कुछ टेन इंची का एंड यहाँ पे टेन इंची का हम लोग वॉल रखे हैं। ओके, अभी आएंगे ये बिल्डिंग का कॉस्टिंग के ऊपर। टोटल ये जो बिल्डिंग है इसका खर्चा आपको मिल जाएगा ट्वेंटी लैक्स। ट्वेंटी लैक्स में ये इस बिल्डिंग का आप ग्राउंड फ्लोर आराम से बना सकते हैं। सोलह सौ square feet का बिल्डिंग है, आप देख सकते हैं। आपको कैसा लगा आप मुझे बता सकते हैं। ये सोलह सौ बारह square feet है तो आप सोलह सौ पकड़ के चल सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, एंड वीडियो कैसा लगा आप मुझे बता सकते हैं। अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड कमेंट कीजिए अगर अच्छा लगा तो। एंड आज के लिए इतना ही friends, thank you very much.